प्रधानमंती नरिण मोधी ने पार्टी नेताओं और कारकरताओं को रास्ट्रवात का पार्ट पड़ाया, तो वही कॉंग्न ने मोधी सरकार को वादों को पूरा करने की याद दिलाई बाजपार राश्टरवाद के सहारे उत्तर प्रदेश और पंजाब के आगामी विदान सबा चुनाओं में उतर सकती है यह संकेद बीजेपी की कौर बैटक में खुद प्रधान मंतरी नरीन मोदी ने दिये है प्यम मोदी ने कहा कि पार्टी को अधूरे कामों को पूरा करने के लिए अगले 30 वर्श तक सरकार में रहना है और इसलिए देश हित में चुनाओ जीतना उनका रास्टी करतव है और आखरकार प्यम मोदी ने पुर्जोर शब्दों में कहा कि रास्ट वाद बीजेपी की पहचान है इसके साथ ही प्यम मोदी ने कारकरताओं को सला दी की हमें ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए जो सरकार के अच्छे कामों के बावजूद लोगों को गुपरा कर रहे हैं दलित इंसा पर विपक्ष के आरोपों का सामना कर रही पार्टी के बचाहों में प्यम मोदी ने कहा कि स्थी प्रतिशत पार्टी के सदस स्थी स्थी और ओबी सी कर्टेगरी से तालुक रखते हैं खुद को राष्ट वादी बताने वाली बीजेपी पर कॉंग्रिस के प्रवक्तार अनदीप सुर्जेवाला ने निशाना साथते हुए कहा कि प्यम मोदी अपना लक्ष बदल रहे हैं उनको चुनाओं में जीत राष्ट वाद के लिए नहीं बलकि लोगों से किये वादे पर मिली थी जो उन्होंने कभी पूरे नहीं किये हैं प्यम मोदी का राष्ट वाद को तरजी देना इस बात की और साफ इशारा करता है कि यूपी और पंजाब के आगामी चुनाओं में बीजेपी विकास की बजाए राष्ट वाद के जरीए मैदान में उतर सकती है देखते रहें डीबी लाए